वो एक प्राचीन गांव था। गांव नदी के किनारे ही बसा हुआ था। उस नदी के कारण ही गांव की जमीन बहुत सुपीक थी, पर कभी-कभी तेज बारिश में नदी का पानी बाढ़ में बदलकर गांव को नष्ट किया करता था। उसी गांव में अमर नाम का एक व्यक्ति था। अमर की एक पत्नी और दो बच्चे थे। पत्नी का नाम कोमल था। बच्चों का नाम कीर्ति और बालू। कीर्ति बड़ी थी और बालू छोटा। अमर गांव के पास वाली नदी में ही मछलियां पकड़कर उन्हें बेचकर अपना घर चलाता था। एक दिन हर रोज की तरह वो मछलियां पकड़ने निकला। अचानक उस नदी में बड़ा उफान आया, जिससे उसका नाव डूब गया और वो वहीं पर मर गया। ये बात जैसे ही कोमल और बच्चों को पता चली, वे फूट फूट कर रोने लगे। अमर के देहांत के बाद अंतिम संस्कार की सारी विधि हो गई। एक दिन कोमल रोते हुए खुद से कह रही थी, हे भगवान, ये तुमने क्या किया? इस घर को एक मर्द के सहारे के बिना छोड़ दिया। अब मेरे बच्चों का क्या होगा? जिन बच्चों को अपनी जान से ज्यादा प्यार करते थे, उन्हीं से आपने हमसे छीन लिया। अब मैं इन बच्चों का कैसे ख्याल रखूंगी? चाहे जितना भी कर लूं, बाप की कमी मैं पूरी नहीं कर सकती। ये सोचकर वो रोने लगी। फिर खुद को धीरज दिया। अब रोने से कुछ नहीं होगा, अब मुझे ही कुछ करना होगा। अपने बच्चों को अच्छी जिंदगी देनी होगी। मुझे आज से ही किसी काम पर लग जाना चाहिए। उनके पास जो छोटी सी जमीन बची थी, उसी में उसने खेती करने की सोची। अपने खेती के लिए तैयार हुई कोमल ने कीर्ति से कहा, बेटा कीर्ति, पापा के गुजरने के बाद अपने घर के हालात कुछ ठीक नहीं। अब मुझे कोई काम करना होगा। अब मैं खेत पर काम करने जा रही हूँ। तुम ही को अपने भाई का ख्याल रखना होगा। अब से तुम ही उसकी दीदी और माँ हो। माँ ने ऐसे कीर्ति को समझाया। तब कीर्ति ने कहा, माँ, जब तुम इतनी बड़ी जिम्मेदारी उठा रही हो तो क्या मैं अपने भाई का ख्याल नहीं रख सकती? तुम निश्चिंत होकर जाओ माँ, मैं भाई का पूरा ध्यान रखूंगी। कीर्ति की बात सुन माँ बहुत खुश हुई और वो अपने काम के लिए निकली। चूंकि कोमल खेती का काम पहली बार ही कर रही थी, उसे ठीक से पता नहीं था कि कौन सा काम कब करे, कब दवाई डाले और कब पौधों को पानी दे। जानकारी के अभाव के कारण उसके खर्चे बढ़ गए और इसी तरह कर्ज। एक दिन कोमल खेती के विषय में सोचते हुए घर पर थी। तभी वहां पर कोमल को जिसने कर्ज दिया था वो किरण आया। उसकी आवाज़ सुन वो बाहर आई। ये क्या है कोमल जी, मेरे कर्ज के पैसे अभी तक नहीं लौटाए। जब लेने आई थी तब कहा था हफ्ते में लौटा दूंगी। मैंने तभी कहा था जिस घर में मर्द नहीं वहां पैसे कैसे आएंगे। अगले दो दिनों में अगर मुझे पैसे नहीं मिले तो तुम्हारे घर पर ताला लगाकर तुम्हें और बच्चों को घर से बाहर कर दूंगा। किरण इस तरह धमकी देकर वहां से चला गया। ये सारी बातें अंदर से कीर्ति सुन रही थी।
इसका मतलब माँ हमारे लिए इतने कर्जे में आ गई है, मुझे कुछ कर माँ को कर्ज मुक्त करना होगा, ऐसे कीर्ति ने सोचा। अगली सुबह जब कोमल खेत पर चली गई तब दोनों बच्चे अपने अपने हाथों में थाली पकड़कर भीख मांगकर पैसा इकट्ठा करने की सोचकर पास वाले गांव जाते हैं और शाम में माँ के घर लौटने तक दोनों वापस आ जाते थे। इस तरह हर रोज जब कोमल खेत के लिए निकलती तो दोनों बच्चे उसके पीछे भीख मांगने निकलते और उसके घर वापस लौट कर आने तक वापस आ जाते और ये सब कोमल को बिना पता चले चल रहा था। ऐसे कुछ दिनों तक चलने के बाद कुछ पैसे जमा हो गए और उन्होंने उसे इकट्ठा कर रख दिए। भीख में मिले खाने को कीर्ति और बालू खाया करते और उसी में कुछ बचाकर कोमल को दिया करते और उसे ये कहते कि कीर्ति ने खुद घर में बनाया है। ऐसे ही कुछ दिन बीते। एक दिन कोमल की सेहत खराब होने के कारण वो खेती से घर वापस जल्दी लौटी। तभी उसने सामने से कीर्ति और बालू को फटे कपड़ों में उन दोनों के हाथ में थाली पकड़कर भीख मांगते हुए देखा। उन दोनों को ऐसी हालत में देखकर कोमल को बहुत गुस्सा आया। क्या मैं मर गई हूँ जो तू भीख मांगने निकली है? क्या तुमने ये सोच लिया कि मैं इतनी निस्सहाय हूँ कि तुम्हें खाना भी नहीं दे सकती? यूं वो कीर्ति पे चिल्लाने लगी। कुछ दिनों पहले जब किरण चाचा ने आपसे कर्ज के पैसे लौटाने के लिए धमकी दी, तब मैंने सोचा कि मुझे आपकी मदद करनी चाहिए। जब कीर्ति ये कह रही थी, अचानक उस नदी में उफान आकर बाढ़ आ गया। उस तेज बाढ़ के बहाव में कीर्ति, बालू और कोमल बहने लगते हैं। अपने बच्चों को उस पानी के प्रवाह में बहता देख कोमल बहुत दुखी हुई। अचानक उसे उस बाढ़ में अमर की नाव दिखाई दी। तुरंत उस नाव में चढ़ी और अपने बच्चों को बचाने के लिए निकली। उस प्रवाह में दोनों बच्चे बहते ही जा रहे थे। ठीक जहां पर बालू था वहां पर एक मगरमच्छ आया। कोमल असमंजस में थी कि किसको पहले बचाए। इतने में वहां पानी में बहते हुए पेड़ का तना आया। उसने उस तने को कीर्ति की ओर बढ़ाया और कोमल खुद अपने बेटे को उस मगरमच्छ से बचाने के लिए बढ़ी। क्या माँ मुझसे इतनी नाराज है कि मैं इस तरह बह रही हूँ तब भी मुझे बचाने नहीं आ रही? ऐसा सोचकर कीर्ति उदास होने लगी। तभी उस पेड़ के तने के सहारे वो आकर नाव में चढ़ गई। अपने दोनों बच्चों के सुरक्षित होने पर कोमल खुशी से उन्हें अपने गले से लगाती है। बाढ़ के प्रभाव के कम होने तक वे तीनों उसी नाव में सुरक्षित रहते हैं। ये कहानी आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक और कमेंट करना और हाँ, ऐसे इंटरेस्टिंग Stories के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching.
वो एक छोटा सा गांव था जहां पर एक दीन परिवार रहा करता था। उस परिवार में शारदा और उसके दो बच्चे कीर्ति और बालू रहा करते थे। माँ मजदूरी का काम करते हुए अपना घर चला रही थी। ऐसे ही जीवन चल रहा था। एक दिन कीर्ति और बालू बाहर आंगन में खेल रहे थे तो आकाश में उन्हें जोर की आवाज करते हुए एक विमान जाती दिखाई दी। उसे देखकर बालू, अरे वाह, वो विमान कितना बढ़िया है। दीदी चलो ना, हम दोनों भी उसमें बैठते हैं। ये सुन कीर्ति ने कहा, क्या कहा, हम विमान में चढ़ेंगे? उसके बहुत पैसे लगते हैं। विमान में कहीं जाना बड़े लोगों का काम है, हम जैसे गरीब लोग नहीं जा सकते। ये सुन बालू जोर से रोने लगा। मैं नहीं सुनूंगा, मुझे विमान में चढ़ना है, मुझे विमान चाहिए। यूं जोर जोर से वो चीखने लगा। उसकी आवाज सुन वहां पर उसकी माँ आई। क्या हुआ कीर्ति, ये इस तरह क्यों रो रहा है? कीर्ति ने माँ को सारी बात बताई। ये सुन माँ ने कहा, ऐसी जिद नहीं किया करते बेटा, हमारी हैसियत विमान में जाने की नहीं है, बात को समझो बेटा। ऐसे उसने डांट कर कहा। फिर भी बालू नहीं माना। उस पर माँ को बहुत गुस्सा आया। हर चीज की आजकल जिद करने लगा है। ऐसा कहकर माँ ने लकड़ी से उसे मारना शुरू किया। माँ, आप उसे इस तरह मत मारिए, छोटा है ना, मैं उसको समझा लूंगी। ऐसा कहकर कीर्ति ने माँ को भेज दिया। उसके बाद अपने भाई को समझाने लगी। बालू, तू अपना रोना बंद कर, तुझे विमान चाहिए ना, मैं तुम्हारे लिए एक विमान बनाती हूँ। ऐसा कहकर सुतार का काम कर रहे एक आदमी के पास उसे साथ ले गई। वहाँ शंकर से उसने कहा, शंकर चाचा, क्या आप मेरे भाई के लिए एक बड़ा सा विमान बनाकर देंगे? हाँ, तैयार कर दूंगा, पर उसके लिए पैसे लगेंगे। क्या तुम्हारे पास पैसे हैं? उस पर कीर्ति ने उनसे पूछा कि कितने पैसे लग सकते हैं। उसके आकार के हिसाब से ही बता पाऊंगा। अगर बड़ा बनवाना हो तो हजार रुपए लग सकते हैं। ये मैं मेहनत के पैसे पूछ रहा हूँ, उसका सामान लाने के लिए तो और भी लगेंगे। ये सुन कीर्ति ने कहा, इतने पैसे तो मेरे पास नहीं है शंकर चाचा, पर इस लकड़ी के चकले को किस आकार में कैसे काटा जाता है, क्या आप मुझे ये सिखा दोगे? उस पर शंकर ने कहा, उसमें बताने वाली क्या बात है, हर रोज तुम यहाँ आकर बैठोगी तो तुम्हें पता चल जाएगा। ये सुन कीर्ति ने हामी भरी। तब बालू ने कहा, दीदी मुझे विमान चाहिए। इस तरह बालू के जिद करने पर कीर्ति दुकान के भीतर जाकर टूटा फूटा एक विमान कम पैसे में खरीदकर अपने भाई को देती है। उसे देख बालू ने कहा, दीदी ये विमान तो एक तरफ से टूटा हुआ है ना, देखो, हम उसे चिपका सकते हैं, तुम परेशान मत हो। पर बालू इससे भी नहीं माना, वो रोने लगा।
मुझे अच्छा वाला विमान चाहिए दीदी। ऐसे रोने लगा। उस पर कीर्ति ने कहा, थोड़े दिन रुक जा बालू, कुछ दिनों बाद मैं ही तेरे लिए बड़ा सा विमान लाऊँगी। बालू ने दीदी की बात मान ली। फिर बालू उसी खिलौने के साथ खेलने लगा। कुछ दिन गुजरे। कीर्ति हर रोज उस सुतार वाले के पास जाकर बैठा करती और उनका काम देखती। उनके किए हुए काम को ध्यान से देखा करती थी। ऐसे ही कुछ दिन बीते। इस तरह कीर्ति ने बहुत सारा काम सीख लिया था। फिर उसको खुद को ये काम शुरू करना था, इसीलिए वो जंगल जाकर लकड़ियाँ तोड़ लाने लगी। फिर उन लकड़ियों को छिलकर उसने एक विमान बनाना शुरू किया। बड़ी मेहनत के बाद उसने एक बड़ा सा विमान बना लिया और उसे रंगने लगी। उसे घर के एक कोने में रख दिया। फिर कीर्ति अपने भाई को वहाँ पर ले आई। देख तो सही, मैंने तुम्हारे लिए एक बड़ा सा विमान लाया है। ऐसा कहकर उसने अपने भाई को विमान दिखाया। उसे देख बालू बहुत खुश हुआ। अरे वाह, ये बहुत बढ़िया है। ऐसे वो खुश होने लगा। इस तरह उनके घर के आस पड़ोस के बच्चे भी आकर उस विमान के साथ खेला करते। तब कीर्ति के दिमाग में एक उपाय सूझा। मैं ऐसे ही तरह तरह के विमान बनाकर यहाँ पर रखूँगी और उसके लिए टिकट लगाऊँगी। बच्चे यहाँ पर आकर खेल सकते हैं और मुझे इसके बदले में पैसे भी मिलेंगे और उनकी ख्वाहिश भी पूरी होगी। ऐसा सोचकर कीर्ति ने कार के आकार का एक खिलौना बनाया, फिर एक ट्रेन के आकार का और फिर एक ट्रैक्टर के आकार का। ऐसे तरह तरह के खिलौने बनाकर उसने वहाँ पर रख दिए। उनकी माँ ने ये सब चौंक कर देखा। बेटा, ये सब क्या है? मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा। माँ, यहाँ खेलने आने वाले बच्चों के लिए बीस रुपए का टिकट आप एक चकले पर लिख कर रखिए और उसे बाहर लगा दीजिए। माँ ने हाँ कहा। माँ ने वहाँ पर एक बोर्ड लगा दिया। उस बोर्ड को देखकर वहाँ लोगों की भीड़ लग गई। माँ पैसे लिया करती और कीर्ति टिकट देखकर उन्हें अंदर भेजा करती। वहाँ पर रहे तरह तरह के खिलौनों से बच्चे देखकर खुश हो जाया करते और खेला करते। इसी तरह उस काम से उन्होंने बहुत सारे पैसे कमाने शुरू किए। बहुत ही जल्द उनके हालात सुधर गए। उन्होंने अपना एक बड़ा घर बनाया। कुछ दिन यूँ ही बीते। उनके पास और भी ज्यादा पैसे बन गए, जिससे उन्होंने एक बड़ी सी जगह खरीदी। चारों ओर पेड़ पौधे, झूला और ऐसे तरह तरह के खेलने के वस्तु वहाँ पर रखे। वो जगह एक बड़े से पार्क में बदल जाता है। माँ ये सब देखकर बहुत खुश हो जाती है। इस तरह उसे कमाए हुए पैसों से अपने बच्चों को खूब पढ़ाने लगी। अपने बेटे की जिद और उसको पूरा करने के लिए कीर्ति ने जो कोशिश की, जिससे उनका जीवन ही बदल गया था।